इनके लबे रंगी की निठाबरें थी के जिसने तेरा के दौरान ना तो कुरान पाख भी उठा के रखना पड़ता है अगर वरत हालत है हैज में हो और कुरान शरीफ पेटी में हो गर की सफाई करनी है और कोई दूसरा ऐसा नहीं है कि जो उसको उठा के रख सके या है तो उसका हाथ नहीं जाता है नि बच्चा है तो क्या वरत ऐसी सूरत में नपाकी में कुरान की पेटी को उठा के दूसरी जंगा शिफ्ट कर सकती है और यह कि अगर कुरान पेटी में ना हो तो क्या कर सकती है तो दोनों सूरतों में यानि एक सूरत में यह कि कुरान अगर पेटी में है और वरत नापाक है और सफाई के दोरान उसको पेटी उठा के कहीं रखनी है तो क्यूंकि कुरान का बक्सा होता है वो उसके अंदर कुरा अगर मान लीजिए किसी का कुरान पाक वो पेटी में नहीं है मगर उस पे जुजदान है यह मोटा कपड़ा ऐसा जो कुरान जिसके अंदर रखते है यह गिलाफ बनावा होता है अगर वो कपड़ा मौझूद है कुरान पाक के उपर तो उस पे से भी पकड़ के उठा सकती है अगर ऐसा है कि वो कपड़ा बहुत बारी के है या यह के है ही नहीं बहुत अलका यह उसको दिल का वारा नहीं करता तो कोई और दूसरा मोटा कपड़ा जो पाक भी हो और अपने जिसम पर वो इस्तेमाल भी नहीं हो मसलन यह के टावल वगेरा कोई साफ है और उस टावल को डाल के उस टावल पे से पकड़ के कुरान पाक उठाया जा सकता है नपाकी की हालत में तो अगर उस पे जुजदान भी नहीं है तो इसी तरह मोटा कोई चादर वगेरा जिसको दो तीन तेह बना के फोल्ड कर ले और कुरान पर रखके उसको आराम से पकड़ के उठागे वापस अपनी जंगर रखके सफाई करके वापस उसको फिर से शिफ्ट कर सकते हैं तो ऐस तरह नहीं कर सकते क्योंकि अपनी जिसम पे फिर इस्तेहमाल होने वाला कपड़ा है तो वह जिसम पे इसे भी उतार कि रख सकते हैं बस यह उस्के जिसम पर उड़ा नहीं जाएगा अगर ना पात अवरत है तो इस तरह पेटी और कुरान को कपले से उठा सकती है